Rakhi Sawant finally छह महीने बाद दुबई से वापस लौट चुकी है। दुबई से वापस लौटते ही राखी का एक अलग ही अवतार फैंस को देखने को मिला, जहां पर Rakhi Sawant पूरे वॉर मोड में दिखाई दी। यहाँ यहाँ पर Rakhi Sawant पेपराजी से बात करते हुए खुली चुनौतियां और धमकियां भी Adil Khan Durrani को देती हुई नजर आई और Adil Khan Durrani ने हाल फिलहाल में ही राखी के ऊपर जितने एलिगेशंस लगाए और राखी को लेकर जो कुछ भी बातें कही हैं उन सबको राखी ने फेक बताया है। राखी यहाँ पर साफ तौर पर कहती हुई नजर आई कि आदिल ने कहा था कि राखी इंडिया नहीं आ पाएंगी, लेकिन देखिए राखी इंडिया में है और यहाँ पर वो काफी ज्यादा एंजॉय कर रही हैं, वो ये भी कहती हुई नजर आई। पर Rakhi Sawant के साथ यहाँ पर उनके एक्स हस्बैंड और इस टाइम पर काफी अच्छे दोस्त रितेश भी दिखाई दिए। रितेश भी यहाँ पर Rakhi Sawant के साइड से Adil Khan Durrani को साफ तौर पर ये कहते हुए नजर आए कि अभी भी उनके पास चांस है, वो बच सकते हैं, लेकिन अब इसके बाद में अगर Adil Khan Durrani ने कुछ भी कहा या राखी को लेकर कुछ भी बयान दिए तो फिर उन्हें नहीं छोड़ा जाएगा। पहले यहाँ पर राखी साफ तौर पर आदिल को ये चैलेंज देती हुई नजर आई और कह रही होती है कि राखी का पूरा ज्वेलरी जो है आदिल चुरा कर ले जा चुके हैं और उनके पास मैसूर में ऐसी कोई भी चीजें नहीं है जो कि वो दिखाते हैं। अपने इस वीडियो में Rakhi Sawant सोमी को भी एक मैसेज देती हुई नजर आई और कह रही होती है कि सोमी जो है वो तो बहुत ही भोली भाली है और उसे आदिल ने फंसा लिया है। राखी बस सोमी को यही कहती हुई नजर आई कि वो अपनी प्रॉपर्टी जो है वो आदिल के नाम ना करे और अपनी प्रॉपर्टी को आदिल से बचा कर रखे, क्योंकि राखी का तो पूरा पैसा आदिल लूट चुके हैं और जो चेक्स आदिल ने राखी को दिए थे वो सभी बाउंस हो चुके हैं। राखी आदिल पर यह भी इल्जाम लगाती हुई नजर आई कि उन पर बीस पच्चीस केस ऑलरेडी मैसूर में चल रहे हैं, तो वो क्या केस की बात करेंगे और क्या ही राखी को धमकी देंगे। भला आपका Rakhi Sawant की कही इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।